अब बयान दिया है प्रॉपर्टी टैक्स। उन्होंने कहा है कि देखिए, राजनीति बहुत हो रही है और राजनीतिक मैदान में लगातार राजनीतिक चेहरे जो है वो कूद रहे हैं। और इसी बीच उन्होंने ये भी कहा है कि देखिए, जो लोग हैं, जो सक्षम लोग हैं, जो कैपेबल हैं प्रॉपर्टी टैक्स पे करने के लिए, अब वो भी हो हल्ला कर रहे हैं, वो भी यहाँ पर हंगामा कर रहे हैं। जो लोग आईफोन खरीद सकते हैं उनको सुविधाएं तमाम चाहिए सरकार से, लेकिन कहीं ना कहीं वो अब कह रहे हैं कि हम प्रॉपर्टी टैक्स देने में सक्षम नहीं है। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ Vijay Pandey जी हैं, जो आम आदमी पार्टी के ट्रेड यूनियन के सेक्रेटरी हैं और लगातार व्यापारी वर्ग की आवाज़ जो है जन जन तक पहुंचाते रहते हैं। तो पांडे साहब, क्या लगता है कि LG साहब तो अब खुद ही कह रहे हैं कि जो लोग सक्षम हैं वो तो प्रॉपर्टी टैक्स दे सकते थे, अदा कर सकते थे, लेकिन वो क्यों हो हल्ला कर रहे हैं?
मैं तो मैडम ये कहना चाहता हूँ कि जो हमारे ऊपर इन्होंने प्रॉपर्टी टैक्स लगाया, पहला नंबर तो जो हम प्रॉपर्टी खरीदते हैं उसी वक्त हम गवर्नमेंट फीस देते हैं, एफिडेविट देते हैं और कोर्ट में फीस जमा करते हैं। तो फिर प्रॉपर्टी टैक्स मतलब कैसा? ये प्रॉपर्टी टैक्स हमारे ऊपर ऐसा मतलब थोपा गया कि जैसे अभी कोरोना में इतनी लोगों को मार लगी है कि जो व्यापारी वर्ग है, अभी भी ट्रांसपोर्टरों ने बेचारों ने जो बकाया किस्तें नहीं दे सके, लेकिन जो हमारे ऊपर प्रॉपर्टी टैक्स LG कह रहे हैं, या आईफोन, आईफोन वही ले रहा है जिसकी मतलब सैलरी है 50,000 से ऊपर या लाख 1.5 लाख, या जिसका अच्छा बिजनेस है। वो जो रेहड़ी फड़ीदार है बेचारा, और एक घर में वो 5 मरले उसकी ज़मीन है, तो तीन बाई उन्होंने बनाई है तीन मंजिलें, उसकी बन जाएगी 15 मरले, तो वो कहाँ से देगा? क्योंकि उसकी आमदन तो रही 500 रुपये पर डे, तो 500 में 15,000 में वो खाना खाएगा, बच्चों को पढ़ाएगा, वो कहाँ से देगा? ये प्रॉपर्टी टैक्स जो इन्होंने लगाया है LG साहब ने, ये एक हमारे जम्मू कश्मीर के ऊपर थोपा गया है। और हमें ये लगता है कि ये बीजेपी की साजिश है। और 2014 से जिस दिन से इनसे यही हुआ कि जो हमारे पढ़े लिखे बच्चे नौजवान हैं, उनको रोज़गार तो ये दे नहीं सके, क्योंकि आज जितने भी स्कैम हो रहे हैं और सारे बच्चे बेकार फिरे, इतनी क्वालिफिकेशन पढ़े लिखे बच्चे जो जिन्होंने डिग्रियाँ की हैं, तो नौकरी तो जम्मू कश्मीर में दे नहीं सके। और दूसरा इन्होंने कर दिया अग्निपथ, जो बच्चे बेचारे 4 साल कर दी, लेकिन 4 साल की भर्ती हमारे जम्मू कश्मीर में नहीं हुई। तो मैं यही कहता हूँ LG साहब को, आईफोन का जो आप जिक्र कर रहे हैं कि ले सकता, वो वही बंदा ले सकता है जिसके पास 50,000 से ऊपर सैलरी है या जिसकी लाख 1.5 लाख है। बाकी गरीब आदमी के पास, किसी के पास आईफोन नहीं है। हमें बहुत चाहिए जम्मू कश्मीर में बिना टैक्स। आगे ही हम इतना टैक्स दे रहे हैं, आटा, चावल, दाल, कोई चीज़ अगर आपने छोड़ी है तो हम कहें कि भाई आपने फलानी चीज़ के ऊपर टैक्स, आपने खाने पीने के ऊपर नहीं टैक्स छोड़ा। आज जो सिलेंडर हमें 420 का मिलता था 2014 से, आज 1120 रुपये का मिल रहा है। हर चीज़, जो तेल हमें मिलता था 64 रुपये, आज वो मिल रहा है चौरासी पचासी रुपये। डीजल जो है, पेट्रोल जो है हमें बहत्तर रुपये मिलता था, आज वो सौ रुपया के करीब है। तो महंगाई आपने इतनी कर दी है जम्मू कश्मीर में, बल्कि मैंने चंडीगढ़ में भी देखा, लेकिन वहाँ भी जो प्रॉपर्टी जो लेते हैं वन टाइम लगती है, जब वो सेल मतलब प्रॉपर्टी खरीदता है उसी वक्त उसको छः परसेंट लगता है, उसके बाद फॉर एवर।
मलिक साहब, लेकिन एक सवाल मैं आप ही से पूछना चाहूँगी, आप लगातार अरविंद केजरीवाल की विचारधारा से प्रभावित रहते हैं, तो दिल्ली में भी प्रॉपर्टी टैक्स है, तो दिल्ली सरकार ने तो वापस नहीं लिया।
हाँ जी। मैडम, मैंने खुद चंडीगढ़ में, मैं खुद मतलब मेरा खुद का मकान है चंडीगढ़ में, लेकिन वहाँ खुद वन टाइम देना पड़ता है टैक्स। मतलब जब हम मकान लेते हैं वहाँ छः परसेंट है, जैसे मेरी पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी है, पंद्रह लाख के ऊपर बनेगा नब्बे हज़ार रुपया, वो एक बार देना है, पर के साल साल नहीं देना। यहाँ इन्होंने ऐसा कर रहे हैं कि हर साल आपको प्रॉपर्टी टैक्स देना पड़ेगा।
लेकिन कीमत वही है कि तीन सौ साठ रुपये, दो सौ चालीस रुपये ऐसे कर,
लेकिन मैडम जो तीन सौ साठ रुपये है, अगर उसकी ज़मीन तीन बाई है, एक मकान में रहते हैं, तो जैसे तीन मरले उसकी जब तीन छत काउंट करें बन जाएगी नौ मरले, तो उसको नौ मरले का देना है। तीन सौ रुपये आज ये शुरू करें, लेकिन शुरू करते करते ये आज तीन सौ से कल ये तीन हज़ार भी कर दे। जब जम्मू कश्मीर में ना टोल प्लाजा लाए थे उस वक्त कीमत थी पचास रुपये पचवंजा रुपये, लेकिन आज उसकी कर दी है एक सौ पचवंजा रुपये। ये शुरू में रखते हैं कम, उसके बाद फिर हर साल मतलब किसी ठेकेदार को कंडक्ट देते हैं, फिर वो बिल्कुल धोखे में रखते हैं और लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि तीन साढ़े तीन सौ, अब आज तीन साढ़े तीन सौ, अब चार साल के बाद देखना ये चार हज़ार रुपया पर साल हो जाएगा।
यानी धोखे में रखते हैं आप ऐसा कह।
लेकिन जिसकी मतलब कास्ट बन गई मकान की जैसे पचास लाख, अगर उसको पाँच परसेंट लगाओ तो उसका बन जाएगा ढाई लाख रुपया साल का। वो गरीब आदमी कहाँ से देगा? ये कुछ लोग ऐसे हैं कि जिसके माँ बाप थे फौजी एक्स मैन या रिटायर हुए थे, तो उन्होंने प्रॉपर्टी बनाई थी, अब उनके बच्चे हैं बेचारे पढ़े लिखे नहीं हैं, नौजवान है, रेहड़ी फड़ी लगा रहे हैं, अब वो उस प्रॉपर्टी का टैक्स कहाँ से देंगे? हमारा मतलब यही है कि जम्मू कश्मीर में प्रॉपर्टी टैक्स बिल्कुल होना नहीं चाहिए, ख़त्म होना चाहिए। ये एक नया हमारे जम्मू कश्मीर के जो किसान मजदूर या जहाँ गांव के जो आन के जहाँ उन्होंने छोटे छोटे मकान बनाए हैं और अपना कारोबार कर रहे हैं, अब जो प्रॉपर्टी टैक्स हम देंगे तो अपने बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे?
अभी गुलाम नबी आज़ाद भी कह रहे हैं, जैसे मैंने कहा कि राजनीतिक मैदान में काफ़ी हलचल है, वो कह रहे हैं कि देखिए जम्मू कश्मीर जो है तीस साल पहले का जम्मू कश्मीर नहीं है, इस तरह की व्यवस्था भी नहीं चल रही, कुछ साल टाला जा सकता था। तो क्या लगता है कुछ साल टाला जा सकता है?
बिल्कुल टाला सा जा सकता है, क्योंकि अभी तो जम्मू कश्मीर में इन्होंने चार साल हो गया जहाँ कोई इलेक्शन नहीं कराई। अगर जम्मू कश्मीर में इलेक्शन होती, आज हमारी सरकार अपनी होती, तो हम किसी के पास जा सकते थे, आज कोई हमारा नेता कोई बोलने वाला होता। लेकिन एलजी सरकार ये अपनी मन मर्जी कर रहे हैं।
लेकिन भाजपा के नेता तो खुद ही कहते हैं कि एलजी साहब ने लगाया, मोदी सरकार ने नहीं लगाई, रविंद्र रैना कहते हैं।
ये तो रविंद्र रैना साहब तो कहे क्योंकि बीजेपी के ये तो एलजी बीजेपी के नहीं मतलब बना के यहाँ भेजी है। आज केंद्र में जो सरकार है उन्हीं के एलजी है और वो बीजेपी की सरकार है। बीजेपी का कोई भी नेता आज मैं जम्मू कश्मीर में बल्कि कहीं नहीं, हिंदुस्तान से कोई नहीं बोल रहा कि जम्मू कश्मीर में जो प्रॉपर्टी टैक्स लग रहा है इसको मतलब नहीं लगना चाहिए। मैं तो यही कहता हूँ, अब किसान मजदूर और आम आदमी पार्टी के जितने भी हमारे वर्कर हैं, तकरीबन घर घर जाके मैं यही बोल रहा हूँ, आप प्रॉपर्टी टैक्स के ऊपर अपने विचार रखें ताकि जम्मू कश्मीर के लोगों के ऊपर इतना मतलब लोड नहीं पड़ जाए कि जिससे हमारे जो गरीब आदमी है कल को बेकार रोज लो, लोग हैं, ये कल को अपना मतलब खाना बेचारे आत्महत्या करने के ऊपर मजबूर नहीं हो जाए। मैं यही कहता
पांडे साहब, आपको क्या लगता है, क्योंकि चैम्बर कह रहा है कि अगर वापस नहीं हुआ तो हम कहीं ना कहीं जम्मू बंद की कॉल दे देंगे, यहाँ पर बार एसोसिएशन भी कूद चुकी है, वो भी कह रही है कि बंद की कॉल दे देंगे, तो ये दोनों एजिटेशन के लिए ही जाने जाते हैं। ज़्यादातर हमने देखा व्यापारी वर्ग की बात यही दोनों करते हैं। तो अब अगर एलजी साहब की बातों से ये तो स्पष्ट हो रहा है कि ये वापस नहीं होने वाला है, तो आगे जाकर क्या होगा, कैसा भविष्य होगा?
हूँ। मेरा तो यही मतलब है, अगर बार एसोसिएशन और जो भी इसमें मतलब जितने भी अपनी संसदें ये सबको इकट्ठे होकर जैसे मतलब दिल्ली के ऊपर किसानों ने मतलब बॉर्डर के ऊपर अपना प्रदर्शन रखा था और अपनी मांगे मंगवाई थी, अब हमें भी ऐसा करना पड़ेगा कि लखनपुर में सारे जितने भी व्यापारी हैं या तमाम जड़ी पार्टियां हैं, सबको एकजुट और एक झंडे के नीचे आन के हमें इकट्ठे होकर वहाँ लखनपुर में धरना देना चाहिए। जब तक हमारे जम्मू कश्मीर में प्रॉपर्टी टैक्स वापस नहीं होगा और तब तक हमें मतलब ये मांग अपनी मनवाने के लिए हमें तन मन धन, अगर आम आदमी पार्टी का कोई भी नेता आगे नहीं आता, लेकिन मेरा ये बिल्कुल तन मन धन, धन का मतलब ये अगर वहाँ हम महीना दो महीने भी बैठना पड़ेगा, मैं अपना सारा कारोबार छोड़ के तन मन छोड़ के वहाँ इनके साथ बैठूंगा। और जब तक हमारे जम्मू कश्मीर में ये प्रॉपर्टी टैक्स का मसला हल नहीं होता, मेरा तन मन धन है जो आम पार्टियों के साथ, बार एसोसिएशन के साथ, मैं तो कहता हूँ जितनी जल्दी जल्दी हो चक्का जाम होना चाहिए। और जम्मू के जितने भी कारोबार हैं सारे कारोबारियों ने अपने कारोबार बंद करके लखनपुर में धरना देना चाहिए। यही मेरा।
देखिए, साफ तौर पर ये जो संघर्ष है उसको महासंघर्ष बनाना है और महासंघर्ष में कहीं ना कहीं तमाम विपक्षी दलों के नेताओं को एक मंच पर आना होगा और एक मंच पर आने के बाद ये बताना होगा कि इसके विरोध में अब पूरा जम्मू कश्मीर आ चुका है। हमारे साथ Vijay Pandey जी थे जो लगातार विरोध की आवाज़ जो है वो बुलंद कर रहे हैं और सुर जो है इसी तरह से बुलंद हो रहे हैं कि आखिरकार आर्थिक मंदी का शिकार है जम्मू कश्मीर, लेकिन आर्थिक बोझ जो है दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। आप ये हमारे साथ बने रहिए, देखते हुए जम्मू सुहान।